पुल निर्माण के लिए खुदाबख्श लाइब्रेरी को तोड़ने का निर्णय शर्मनाक। गांव जवार के अध्यक्ष डॉक्टर कौशल किशोर चौधरी ने राजधानी पटना में फ्लाईओवर निर्माण के लिए सरकार द्वारा ऐतिहासिक धरोहर कहे जाने वाले खुदाबख्श ओरियंटल लाइब्रेरी के हिस्सों को तोड़ने संबंधित फैसले को दुखद और शर्मनाक बताया है। उन्होंने कहा कि शिक्षा के क्षेत्र में इस लाइब्रेरी का महत्वपूर्ण योगदान है। इसकी ख्याति पूरी दुनिया में है। यहाँ कई ऐतिहासिक दस्तावेज रखे हुए हैं। इतिहास की जानकारी लेने वालों के लिए यह एक अहम स्रोत है। यह लाइब्रेरी बिहार की संस्कृति का एक अहम हिस्सा भी है। यहाँ देश के कई दिग्गज महापुरुष पधार चुके हैं। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी तक इस लाइब्रेरी में आ चुके हैं। ऐसे में इस लाइब्रेरी के किसी भी हिस्से को तोड़ना संस्कृति और इतिहास पर हमला करने जैसा है। नालंदा विश्वविद्यालय की तरह ही इसे नष्ट करने जैसा कहा जाएगा। गांव जवार ने कहा कि फ्लाईओवर के नक्शे में बदलाव कर इस लाइब्रेरी को बचाया जा सकता है। संगठन ने सभी सामाजिक संगठनों और शिक्षाविद से आगे आकर विरोध दर्ज कराने की अपील की है। डॉक्टर कौशल ने कहा कि एक तरफ राज्य में पुस्तकालयों की स्थिति खराब है, पुस्तकालय दम तोड़ते जा रहे हैं, वहीं राज्य सरकार एक ऐतिहासिक लाइब्रेरी को बर्बाद करने पर आमादा है। अगर सरकार ने फैसला नहीं बदला तो गांव जवार अन्य संगठनों के साथ आंदोलन करेगा।
तमाम लेटेस्ट खबरों को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें digital news20.